अब कहते हैं अपना भारत बहुत आगे बढ़ गया है बहुत तरक्की कर ली है लेकिन क्या लोगों की सोचने तरक्की की जी नहीं क्योंकि आज भी इतने लोग है जो अपनी बेटियों के पड़ाई के खिलाफ है तो मुझे उन सब लोगों से एक सवाल है कि फिर वो अपनी बीवी के लिए लेडी डॉक्टर क्यों ढूंते हैं है कोई जवाब औरत की लंबी जबान के लिए तो हर कोई शिकायत करता है फिर कोई गोंगी लड़की से शादी करने के लिए तयार क्यों नहीं होता है कोई जवाब उनके पास आज भी इतने लोग है जो 21 साल तक टीवी सोफा, बैड, फ्रिज, वाशिंग मशीन नहीं खरीते आपको पता है क्यों मैं बताती हूं क्योंकि वो अपने बेटों के शादी का इंतिजार करते हैं और हम कहते हैं अपना भारत बहुत आगे बढ़ गया है एक फेसबुक के सीओ जकरबर्ग ने अपनी बेटी के पैदा होते ही अपनी 99 प्रतीशत दौलत दान कर दी और यहां बाप अपने दहेज का पैसा जोड़ने के लिए तो अपनी गंजी भी पहना छोड़ देता है अजीव रिवाज है हमारे मुल्क का नियां आदमियों की खराब होती है और गूंगत और तो की निकलवाते हैं और हम कहत तो रात हो जाएगी लेकिन दोशब जरूर कहूंगी उन बेटों के लिए जिन्हें मा का मतलब नहीं पता किसी रात को सबके खाने के बाद एक दिन रसोई में अपना खाना खुर ढूंडो मा क्या होती है समझ जाओगे मा तो वो भगवान है जिसे बुखार भी हो जाए औ पता है क्या कहेगी कि बेटा खाना बना रही थी न इसलिए गरम हूँ अब हमें पुराने रीती रिवास को तोड़ कर आगे बढ़ना होगा और ऐसा कर गुजरना होगा कि हर मा हर बाप ये कहे कि मुझे अपनी बेटी पर गर्व है और अगले जनम में मुझे बेटी ही चा झाल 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 झाल